नमस्कार, मैं रेणुका, तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो यकीन कीजिए, ये पके चावल की बिल्कुल ऑयल फ्री रेसिपी अगर आप इस तरह से बनाओगे तो इसका स्वाद आप कभी नहीं भूल पाओगे। तो देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले हमें गैस पे एक बर्तन रखना है और इसमें हमें 1 कप पानी डालना है। फिर हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर इसमें आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स डालने हैं। तो आप यहाँ बारीक कट की हुई हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो, नहीं तो स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फिर हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई धनिया डालनी है और इस पानी को अभी हमें बॉईल कर लेना है। तो अभी यहाँ ये पानी बॉईल होना शुरू हो गया है। फिर मैंने यहाँ 1 कप पके हुए चावल लिए हैं। तो ये चावल अभी हमें इस पानी में डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है और फिर से इन्हें अच्छी तरह से बॉईल कर लेना है। तो अभी यहाँ ये पानी बॉईल होना शुरू हो गया है। फिर मैंने यहाँ 1 कप चावल का आटा लिया है। तो ये चावल का आटा अभी हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करना है। और इस रेसिपी के लिए अभी हमें ये डो बना लेना है। तो इस मिश्रण को हमें 1 मिनट तक अच्छी तरह से भाप पे पका लेना है। तो अभी आप 1 मिनट हो चुके हैं और ये आटा भी अच्छी तरह से पक चुका है। फिर हमें इस मिश्रण को पूरी तरह से ठंडा कर लेना है और एक प्लेट में निकालना है। फिर हमें इस आटे को अभी गूंद लेना है। तो यहाँ मैंने अभी ये आटा गूंद लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इस आटे के गोले बनाने हैं। फिर हमें इन गोलों को आटा लगाना है और इन्हें हमें बेलना है। तो अभी हमें इस गोले की गोल आकार में रोटी बेलनी है। तो यहाँ मैंने रोटी को बेल लिया है।
फिर हमें गैस पे एक तवा रखना है। फिर तवा गर्म होने के बाद हमें इसमें ये रोटी डालनी है और इस रोटी को अभी दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लेना है। तो आप इस तरह से बिल्कुल ऑयल फ्री ऐसी pake chawal ki recipe नाश्ते में बना सकते हो, नहीं तो आप इसे खाना खाते वक्त भी बना सकते हो। और आप इस रोटी को किसी भी सब्जी या ग्रेवी के साथ गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई टेस्टी रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.